नमस्कार दोस्तों वेलकम बेक टू माई यूट्यूब चेनल और दोस्तों आज मैं जिस टॉपिक पे ये वीडियो बना रहा हूँ कि वीडियो नेटवर्क मर्केटिंग का सबसे बड़ा चैलेंज जो लोगों के सामने आता है उसको खतम कर देने वाले दोस्तों हमेशा के ल प्रसंद आये तो इस वीडियो को лайक करना हर टीम के हर वraum来क्ते के साथ इस वीडियो को शेर करना और मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करना दोस्तों क्योंकि हर वीक आपको नया वीडियो मिलता है इसलिए आप बेल आकन को प्रेस करके जरूर रखना क्योंकि आपको पेसेज मिले दोस्तों तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों नेटवर्क मर्केटिंग के अंदर सबसे बड़ा चैलेंज के आता है अगर आपका नेटवर्क मर्केटिंग का बिजनस कैसे करे और दोस्तो अगर आपका नेटवर्क मर्केटिंग का बिजनस स्ट्रेंजर्स के साथ नहीं है तो उसकी स्पीड बहुत कम होगी दोस्तो जितने भी सफल लोग हुए हैं नेटवर्क मर्केटिंग के अंदर उनका रे पहले कभी नहीं जानते थे उनको और दूसरा है दोस्तो हाउ टू सो प्लान उन लोगों के साथ प्लान कैसे शेयर करें एक दोनों विशे पे हम डीपली चर्चा करेंगे दोस्तो बिना किसी स्किप करें इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखो देखना दोस्तो क्योंकि वीडियो आपकी लाइफ का बहुत बड़ा चेलेंज खतम कर सकता है अगर आप नेटवर्क मर्केटिंग कर रहे हैं और इस पॉइंट पर आप धान नहीं दे रहे हैं तो आप बहुत गल्द डिरेक्शन पर जा रहे हैं दोस्तो इसी के साथ में हम आल दोस्तो यह दो चर्चा भी करेंगे कि नेटवर्क मर्केटिंग में क्या करना चाहिए उससे भी ज़्यादा जरूरी है कि क्या नहीं करना है इन दोनों विसे पर हम चर्चा करेंगे दोस्तो अगर आप नेटवर्क मर्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव हैं और अगर आप ड्रेस कोड को फ पॉलो करिए मैं ज्यादा नहीं बोलूँगा कि आप बहुत महंगा पहने हैं सिंपल पहने हैं लेगिन दोस्तों वो एक फॉर्मल प्रॉपर फॉर्मल ड्रेस के अंदर होना चाहिए क्योंकि दोस्तों ड्रेस 50% आपका बिजनस इंपक्ट करती है जो आपका ड्रेस कोड होता पहचानना है उसकी पहचान क्या है उसका एक ड्रेस कोड होता है प्रॉपर एक ड्रेस कोड अगर नहीं लगाया वह तो आप कितना भी बड़ा डॉक्टर उस पर भरोसा नहीं कर पाएंगे मान लीजिए एक्जाम्पल के रूप में आप किसी रूम पे गए वहाँ एक चप आप दोस्तों उस चपरासी के पास अपना चेक अप करवाएंगे क्यों कि उसने डेडिकेटेड एक ड्रेस कोड को फोलो कर रखें इसी प्रकार से दोस्तों हमारे देश की पुलिस जब आपके सामने आती है प्रॉपर ड्रेस कोड के साथ तो अनुसासन इंप्लिमेंट होन किसी भी व्यक्ति को देखते हैं तो आप समझ जाते हैं कि अभी मुझे अनुसासित रहना पड़ेगा तो ड्रेस कोड इस बिजनस के लिए बहुत जरूरी है एक बिजनस ब्रेस कोड को फोलो आपको करना पड़ेगा दोस्तो सबसे बड़ा पॉइंट है नेटवर्क मर्केटिंग बिजनस के लिए सबसे बड़ा पॉइंट है दोस्तो और इसको बहुत सारे लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं जिसकी वज़े से स्ट्रेंजर उसके साथ ये बिजनस नहीं करते हैं वो बहुत मैनित करते हैं वो रात, दिन मेहनत करते हैं कोई भी वेक्टी आया है उसको बता दिया कोई भी वेक्टी आया है उसको बता दिया आपने starting में बहुत अच्छा relation बना है लेकिन last में कुछ आप ऐसा कह देते हैं जिसकी वज़े से जिन्दगी में आपका कभी फोन नहीं उठाते हैं आपके साथ कई बार ऐसा हुआ होगा कि उसने मेरे को response तो बहुत अच्छा दिया था लेकिन अब वो मेरा फोन नहीं उठाते क्या ऐसे सब्द आप बोलते हैं जिसकी वज़े से वो फोन नहीं उठाते उस पे भी हम चर्चा करेंगे strangers के prospecting को एक बहुत अच्छे example से समझते हैं दोस्तों एक social experiment हुआ था दोस्तों एक practical social experiment हुआ था किसी एक विक्ती ने genuinely किसी बेग में पैसे डालके social experiment करा था अंजान लोगों के साथ वहाँ पे वो offer कर रहे थे कि ये बेग पैसे से भराव है और मैं आपको देना चाहता हूँ और दोस्तों अंजान लोगों में से 99 में प्रतिशत लोगों ने वो बेग नहीं लिया reason क्या जानते हैं reason था दोस्तों उन लोगों ने ना क्यूं बोली reason था trust उन लोगों ने बोला कि हो सकते हैं इसके अंदर bomb हो आप मुझे क्यूं दे रहे हैं बहुत सारे क्योशन के रियेट हो जाते हैं बहुत सारे लोग गलती ये कर देते हैं पहली बार एक इसी में से मिले और सारा business प्लान दे दिया कितना भी बड़िया business आप करते होंगे लेगिन जब आप उनको बताएंगे तो trust नाम की जो चीज आती है वो सबसे पहले उनके दिमाग में सबसे पहला click किये करती है कि ये मुझे क्यों बता रहे हैं जब मेरी इसके कोई जानकारी ही नहीं है तो ये मुझे इतनी बड़ी opportunity क्यों बता रहे हैं इसका मतलब ये मेरे साथ कोई fraud करना चाहते हैं ये मेरे साथ कोई धोगा करना चाहते हैं और दोस्तों अगर ये ही बेग अगर आप किसी जानकार को देंगे तो जरूर 99 में प्रतिशत लोग उस बेग को ले लेंगे और इस बात से बहुत बड़ा हमें कुछ समझ आये दोस्तों और अगर आप strangers के साथ business करना चाहते हैं तो कुछ points हैं जैसे आप मेट्रे स्टेशन गए हैं रैलबे स्टेशन गए हैं वहाँ पर आपको सुरूबात कैसे करने हैं कर दोस्तों वहां से सुद्सक्रान हो सकती हैं मैं बढ़िशन गद्गार में वहां रहती नहीं रहता हूं तो आप ये भी बोल सकते हैं कि आपके सेम सकल का गुडगाओं के अंदर रहते हैं इसी प्रकार से मेन मोटो ये है कि आपको एक चर्चा सुरू करनी है वो चर्चा नंबर तक पहुंच जाए ऐसी चर्चा आपको सुरू करनी है वो टेकनीक ओन्ड होनी चाहिए ऐसी दुनिया में कोई टेकनीक नहीं है कि आपको क्या-क्या सब्द बोलने है वो नहीं है वो आपको जैन्वन परसन बनना है और आपको बात सुरू करनी है मक्सद सिर्फ यह है कि बात सुरू करना है बहुत सारे लोग मेट्रो स्टेशन पे ही गए किसी व्यक्ति से बात करी और यह बोला कि यह मेरा कार्ड है मेरे पास एक बिजनस अपोर्चनिटी है और वो आप जब करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा आपकी जिंदगी बदल जाएगी दोस्तों नेटवर्क मर्केटिंग बिजनस इंडिया के अंदर जबान हो चुक है जब छोटे बच्चे होते हैं तो उसको कोई चीज समझ नहीं आती नेटवर्क मर्केटिंग का बिजनस जबान हो चुक है हर व्यक्ति ने कोई ने कोई इस प्रकार की अपोर्चनिटी को देखा हो हैं और ज़रूरी नहीं है कि उसका नेटवर्क मर्केटिंग के प्रती एक्सपीरियंस अच्छा हो इसलिए आपका पोल नहीं उठाएगा दोस्तों मान लीजिए आप किसी ट्रेन में सफर कर रहे हैं और उस सबसे बड़ा पॉइंट दोस्तों अगर आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं और आपके सामने वाली सीट पे कोई यक्ती बैटा है मान लीजिए आप चार गंटे ये पांच गंटे की जर्नी कर रहे हैं एक ही सीट पे आप आमने सामने बैटे हैं तो चार गंटे वो आपके सामने रहेगा और prospecting करने का सबसे बड़ा point यह हो सकते train के अंदर आप लोगों को अपना दोस्त बना सकते है metro के अंदर आप अपना दोस्त बना सकते है लेकिन सिर्फ इन location पे सिर्फ आपका मकसद दोस्ती तक होने चाहिए number exchange तक ही होना चाहिए दोस्तों कभी भी यहां पे opportunity आपको नहीं बतानी है वो हो सकते आप किसी petrol pump भी दोस्ती कर सकते हैं और petrol pump दोस्ती करना बहुत simple होते है माल लीजिए आप बाइक याग गाड़ी में petrol डलवारे है और सामने से कोई गाड़ी आ रही है जैन्मनली आपको जैन्मनली तारीफ करनी है यह नहीं कि किसी की बहुत गंदी गाड़ी हो बाहर से कचरा लगावा है और आपने बोला बाइसाब आपने गाड़ी की cleaning बहुत अच्छी कर रखे तो वहां से सटर डाउन हो सकते हैं माल लीजिए आपको अच्छी लगी अच्छी सी finishing कर रखे अच्छी सी cleaning कर रखे तो आप उनको बोल सकते हैं बाइसाब गाड़ी कहां से दुलवाते हैं तो यह बात करने की सुरुवात हो सकते हैं वो पूरी detail में बताएगा कि वहां जाते हैं इतने पैसे लेते हैं इतना time लगता है और वो बहुत अच्छे गाड़ी वोस करते हैं और बहुत अच्छे reasonable prize के अंदर करते हैं और मान लीजिए किसी की गाड़ी अच्छी नहीं लगी आपने वोस्सिंग अच्छी नहीं लगी तो उस गाड़ी के model number से भी आप बात सुरू कर सकते हैं Don't do this क्या नहीं करने इसके बारे में बात करते हैं इनको बड़े ध्यान से देखना दोस्ते I have a best company बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं किसी से बात सिथ सुरूआत करके काड़ पकड़ाते हैं और रुक कहते हैं कि मेरे पास एक बहुत अच्छी company है निन्यान में नहीं 101% आपका जिंदिगी में कभी फोन नहीं उठाएगा दूसरा I have a best opportunity for you मेरे पास एक ऐसी opportunity हैं जिसके अंदर आप कामियाब हो सकते हैं ये सब्द कभी नहीं बोलने आपको I have a business for you ये सब्द कभी उस व्यक्ति को नहीं बोलने I have a life changing project ये जो सब्द हैं कि बहुत सारे लोगों ने उल्रीडी बोल रखे और हो सकता है उस व्यक्ति ने ये सब्द उल्रीडी बहुत बार सुना हुआ है और वो किसी ने किसी गल्द कंपनी का भी सुना हुआ हो सकता है और उसके bad experience के वज़े से ये नाम को उन लोगों ने बदनाम कर दी हालांकि ये नाम सही है क्योंकि हमारे पास एक बहुत अच्छी कंपनी है हमारे पास एक बहुत अच्छी opportunity है हमारे पास एक अच्छा life changing project है है हमारे पास जिससे उसकी life change हो सकती है लेकिन दोस्तों ये नाम जब उनके सामने जाएंगे practically sound करेंगे तो वो व्यक्ति आपका phone कभी नहीं उठाएगा दोस्तो 90% chance fail होने का रहता है प्रस्पेक्टिंग fail का रहता है आपको क्या करने आपको relationship build करनी है make a better relationship उन लोगों से बात हो सके इतना आपको करने है अगला point है दोस्तो जरूरी अब आपकी relationship भी होगी आपकी पास list भी है लेकिन अब करना क्या है अब उन लोगों के साथ plan कैसे करने है और इसके अंदर बहुत बड़ी बड़ी चीजे clear होएगे दोस्तो और जब आप अपने आपको track करेंगे और आप एक से डेड़ साल से दो साल से अगर लगे वे होगे और आपको result नहीं आ रहे हैं तो सारी चीजे clear हो जाएगे आपके सामने कि क्यों मुझे result नहीं आ रहा है ये 100% practically दोस्तो बहुत सारे लोगों ने मैंने खुद ने इसको apply करा हुए और ये 100% काम करते हैं दोस्तो इसको ध्यान से समझिएगा जब भी कोई विक्ति प्लान करने के लिए जाते हैं तो बहुत बड़ी mistake क्या करते हैं वो सोचते हैं कि मैं इस विक्ति को join कराने के लिए जाओंगा मेरी बहुत बड़ी team बन जाएगी और मुझे बहुत बड़ा check आएगा mindset ये लेके जाते हैं mindset जो होता है किसी विक्ति से मिलने से पहले वो यही होता है कि मेरी बहुत अच्छी team बन जाएगी मैं इससे मिल लूँ ये जुड़ जाए बस मेरी बहुत अच्छी team बन जाएगी अगले एक तारीको पांस तारीको पंदरा तारीको जो check आएगा वो मेरा बहुत बड़ा हो जाएगा और दोस्तो सबसे बड़ी mistake हमारा attitude दोस्तो आपको बहुत बड़ी बड़ी workshop के अंदर एक बहुत golden line मिलती है कि आपका जो attitude होता है उस attitude को giving attitude बनाके चलिएगा उसका मतलब यही होता है दोस्तो उसको deep यही होता है कि जब आपका focus रहता है कि मेरी बहुत बड़ी team बन जाएगे मेरा बहुत बड़ा check बन जाएगा तो दोस्तो जब आप plan करेंगे तो आपके सब्दों से जलकेगा आपके सब्दों से आपका लालच जलकेगा दोस्तो और directly आप plan शुरूगर देते हैं हमारी company ये करती है हमारी company का ये turnover है हमारी company के ये product है हमारी company के result oriented product है कोई फरकनी पड़ेगा और मैं again आपको बोलना चाहता हूँ दोस्तो यहां 99% result आपका fail रहेगा एक दो परतिसत का नहीं कह सकता लेकिन 99% यहां आपका plan fail होने वाला है क्या करना है जब भी किसी विक्ति से मिलते हैं prospecting करते हैं तो उनके कुछ genuine objects होती हैं दोस्तो उनके objections होते हैं network marketing जो आप business लेके गए हैं वो objections होती हैं दोस्तो आपको अगर plan better तरीके से share करना है तो 4 technique 4 key technique को use करना है आपका plan 100% success हो जाएगा दोस्तो 4 key technique क्या है और यह 4 key technique use करने के बाद वो खुद बोलेंगे आपको convince करने की ज़रूरत नहीं है वो खुद बोलेंगे कि मैं इस business होई से लिए करूँगा इस technique को ध्यान से समझेगा दोस्तो यह चार techniques है आपकी जो planning रहेगी वो इन चार buttons के इर्दगर्द रहने चाहिए melt the ice बरप को बिगलाना find the hot button press the hot button get a commitment यह चार buttons के चार जो key है इनके इर्दगर्द आपकी presentation रहने चाहिए दोस्तो जब भी आप व्यक्ती से presentation दे रहे हैं आप present कर रहे हैं तो कैसे सुरुवात करने हैं दोस्तो उन लोगों के साथ बात कैसे करने हैं मैं आपको simply तरीके से बता रहा हूँ और main points को आप ध्यान से देखना दोस्तो आपको क्या करने है visualization जो उसका visualization होता है उस सबसे बड़ी चीज़ होती है दोस्तो visualization अगर आप उस जट्टी को ये करने ये बताने में कामियाब होगे कि वो इस business को क्यों करे तो 100% आपको result मिलेगा दोस्तो सबसे पहला क्या करने है find the hot button उसका जो button है उसको find करिए button को find कैसे करने दोस्तो उन से बात करने पे पता लगेगा कि उनकी वो सही button कुन सा है जिसको दबाने से आपके साथ है वो जुड़ जाए वो जोइन हो जाए वो button कैसे पता लगेगा दोस्तो उनके साथ बात करने से कौन सी बात सुनके वो दुखी होता है कौन सी बात सुनके वो said हो जाता है और कौन सी बात सुनके वो खुश हो जाता है, यह सारी बाते करेंगे तो पता लगेगा, यह सारी जब आप उनसे चर्चा करेंगे, तो आपको पता लगेगे कि कौन सी बात से वो दुखी हो रहा है, कौन सी बात से वो खुश हो रहा है, कौन सी बात से वो शीरियस हो रहा है, और कौन सी बात में वो एक कामियावी पाने के लिए आपको प्रॉपर ट्रेनिंग चाहिए होती है दोस्तों यहाँ पर कि सिंपल यहां इतना करने के बाद एक एक्टिविटी उर करनी है कुछ लोग तो बैड experience बताएंगे कुछ लोग बोलेंगे हाँ मुझे पता है वो अच्छी कंपनी होती है और कुछ लोग जिसमें ज्यादा चांस रहेगा कि मुझे नहीं पता तो आप उनको बताईए कि आईए मैं आपको बताता हूं कि लोग network marketing क्यों करते हैं यह वो समय है दोस्तों यहां आपको ध्यान से चलना है यह वो समय है जब आपका prospect आपकी तरफ attract होगा अब आप बताएंगे primary motivating factors पीएमेफ इस पीएमेफ को एक्टिवेट करने के बाद 100% आपके साथ वो व्यक्ति लाइफ टाइम के लिए जोड़ जाएगा दोस्तों इसको ध्यान से समझना दोस्तों primary factor इस परकार से जब आप बताएंगे कि बहुत सारे लोग extra income के लिए financial freedom के लिए खुद का boss बनने के लिए time freedom के लिए personal development के लिए दोगों के मदद करने के लिए लोगों से मिलने के लिए और एक अच्छी retirement के लिए और legacy से छोड़ने के लिए और आप यहां एक बहुत अच्छा question करने कि मान लीजिए अगर आप network marketing करें तो आप इन में से सबसे first priority किसको देंगे दोस्तों मैं कहता हूँ गई 80% लोग आपको इन में से एक खुद ही अपना hot button बता देंगे खुद ही अपना button बता देंगे जिससे आप उसको प्रेस कर सकते हैं 20% तो वो खुद कुछ नहीं बोनेगे वहां से निकल जाना है time कराब नहीं करने मान लीजिए उस विक्ति ने आपको golden 3 question पोचने है मान लीजिए उस विक्ति ने बोल दिया कि मुझे extra income के लिए करने आपने बुछा कि what is your number one priority यगर आप network marketing कर रहे हैं तो आपकी number one priority क्या रहेगी और उसने बोला कि मेरी priority रहेगी कि मैं extra income को choose करना चाहता हूँ दूसरा question आपको करने कि आपको आपने इसका ही क्यों चुनाव करा और practically जब आप पोचेंगे कि आपने इसका चुनाव क्यों करा तो बहुत सारी problems बता देगा कि मेरी कम income की वज़े से मुझे क्या-क्या problems face करने पड़ती है कि उसरा question पूछने why is there important for you ये आपके लिए तना जरूरी क्यों है वो सारी चीजे आपको बता देगा और जब ये आप कर देंगे तो दोस्तों 100% आपको prospect आपके लिए ready हो जाएगा अब आप अपना plan share कर सकते हैं अब वो visualize कर सकता है कि मुझे क्या मेरे dreams है वो आपको खुद बताएगा मेरे dreams क्या है मेरे सपने क्या है वो सारी चीजे आपको खुद बताएगा अपनी dream गार अपने dream house के बारे में सारी चीजे आपको खुद बताएगा और वो 100% आपके जॉइन करने के लिए रेडी हो जाएगा दो